इस वक्त की जो बड़ी खबर है वो हम आपको बता देते हैं कि gyanvapi सर्वे को लेकर जो बड़ा फैसला आने वाला है वो ये कि कुछ ही देर में फैसला संभव होगा। साढ़े तीन बजे समय मुकर्रर किया गया था, उस समय सुनवाई जारी है। इलाहाबाद हाईकोर्ट में सुनवाई चल रही है। एएसआई और मुस्लिम पक्ष का जवाब दाखिल हो चुका है। एएसआई ने चार अगस्त तक सर्वे का वक्त मांगा था और उसने कहा था कि हमें परेशान किया जा रहा है, सर्वे से कोई नुकसान नहीं होगा, यह कहा था एएसआई का। एक बार फिर से हम आपको बता रहे हैं इस वक्त की बड़ी खबर कि शाम के चार बज चुके हैं, साढ़े तीन बजे से इलाहाबाद हाईकोर्ट में सुनवाई जारी है। एएसआई और मुस्लिम पक्ष का जवाब दाखिल आज वहां पर होना है। एएसआई ने चार अगस्त तक सर्वे का वक्त मांगा है कि चार अगस्त को वो सर्वे पूरा कर लेगा। हमें परेशान किया जा रहा है, ये कोर्ट में कहना है मुस्लिम पक्ष का। सर्वे से कोई नुकसान नहीं होगा, ये कहा है एएसआई ने। और इसी पर बनी हुई है हमारी नजर। आपको सीधे सबसे पहले लिए चलेंगे ग्राउंड जीरो पर, अभिषेक उपाध्याय हमारे साथ जुड़ रहे हैं और बताएंगे अभी का अपडेट क्या है, कोर्ट के अंदर क्या चल रहा है, कोई बाहर खबर निकल कर आई क्या?
बिल्कुल, देखिए अखिलेश, सबसे अहम बात यह है कि जो आज सुनवाई शुरू हुई है वो समय से पहले शुरू हो गई। साढ़े तीन का समय मुकर्रर था, लेकिन तीन बजकर के पंद्रह मिनट पर शुरू हो गई। और सबसे अहम बात यह है कि सुनवाई की शुरुआत तो हुई एएसआई को लेकर के, लेकिन जो दलीलों का प्ले ग्राउंड है वो अचानक ही बदला है और एएसआई के सर्वे करने से जो नुकसान हो सकता है उससे लेकर के वो चला गया है प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को लेकर के। हमारे साथ में मोइन खान है हमारे यहाँ संवाददाता, उनसे और समझते हैं। जब सुनवाई हुई मोइन जी तो बात चल रही थी एएसआई को लेकर के, अचानक अब प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट की बात शुरू हो गई, एग्जैक्ट प्लेग्राउंड बदला है अचानक।
देखिए, तकरीबन एक घंटा हो गया है सुनवाई शुरू हुए और आज की सुनवाई पर अगर जो पूरा जिस्ट निकल करके आया है कि मुस्लिम पक्ष ने आज यू टर्न लिया है। कल तक वो ये आशंका जता रहे थे कि अगर खुदाई होगी तो जो ढांचा है उसको नुकसान हो सकता है, लेकिन आज वो बात नहीं दोहरा रहे हैं। आज दो बातों को फोकस कर रहे हैं, आर्डर सेवन रूल इलेवन, यानी जो वाराणसी की अदालत में जो वाद दाखिल है उस वाद की पोषणीयता पर आज फिर से सवाल उठा रहे हैं, और दूसरा वो फिर से प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट जो नाइनटीन नाइंटी वन का है उस पर बहस कर रहे हैं। इस वक्त वो सेक्शन फाइव जो है, सेक्शन फाइव को जो मुस्लिम पक्ष के वकील नकवी साहब हैं, सेक्शन फाइव को पढ़ करके बता रहे हैं कि उसके
बड़ी बात यह है कि शुरू और एक, एक बड़ी अहम बात है कि शुरुआत में उन्होंने कुछ तस्वीरें भी दिखाई थी कि वहां पर फावड़ा लेकर के एएसआई के लोग गए थे, तो शुरुआत उनकी आज भी ये थी कि ये लोग डैमेज कर सकते हैं इनके एक्सकेवेशन से, लेकिन अचानक ही वो ग्राउंड छोड़ करके अब प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट और वहां का जो वाद है बनारस का, उसकी पोषणीयता को लेकर
देखिए, वो जो तस्वीर की बात है वो खुद लेकर के नहीं आए हुए हैं, बल्कि एएसआई की तरफ से जो कल हलफनामा दाखिल किया गया था उसमें एक तस्वीर जो है वो इंजेस्ट की गई थी, उसके साथ इंसर्ट की गई थी। उस तस्वीर में ऐसा दिखा रहा है कि एक सरकारी वर्दी पहने हुए जो शख्स है, जो है जिसको आमतौर पर हम लोग अर्दली बोलते हैं, वो हाथ में फावड़ा लिए हुए है और उसी तस्वीर को लेकर के सवाल उठाया जा रहा है कि आखिर जब वहां खुदाई नहीं होनी थी तो अर्दली जो है वो फावड़ा लेकर क्यों गया, और आशंका इस बात की है कि बाद में फावड़े का इस्तेमाल किया जा सकता है।
ये क्यों लेकर के गए देखिए, दो चीजें बड़ी अहम हैं।
जी
एएसआई की ओर से कहा जा रहा है कि वो जो जीपीआर सर्वे होता है, ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार सर्वे होता है, उसके जरिए वो काम कर सकते हैं, लेकिन मुस्लिम पक्ष लगातार एक्सकेवेशन की बात कर रहा है और अब उसने प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट का भी सवाल खड़ा कर दिया है।
जी जी तो इस बात की आशंका इस बात की आशंका जताई जा रही है प्रदीप सर कि वहां पर फावड़ा लेकर गए थे तो हो सकता है खुदाई हो, लेकिन अगर वो खुदाई करते तो कोर्ट के हिसाब से उनको जवाब तो देना होगा ना।
सुनवाई जारी है अभी।
निश्चित तौर पर देखो विवेक, ये जो पूरा मुद्दा है इस पर हम लोग कुछ थोड़ा जल्दी बहस कर रहे हैं और कुछ एक्टिविज्म का भी हमें लगता है कि हम शिकार हैं इस विषय पे।
जी
और अभी कोर्ट में मसला है और कोर्ट में मसले को होने दीजिए। अभी ये भी तय नहीं हो पा रहा है कि ये सर्वे कंटिन्यू करेगा कि नहीं करेगा, एएसआई को क्या इजाज़त देने जा रही है कोर्ट। थोड़ी देर का इंतज़ार कर लिया जाए, शायद चार सवा चार तक कुछ इस मामले में फैसला आ सकता है।
कुर्बान सर, लेकिन ये चीजें मौखिक तो नहीं होती है ना कि अगर कोई कह देता है कि नहीं मैं फावड़ा लेकर जा रहा हूं और मैं वहां पर खुदाई करूंगा, क्योंकि ये सारी चीजें, मेरा मतलब ये है कि इन सारी चीजों का जवाब आपको कोर्ट में दाखिल करना होगा कि एएसआई सर्वे करने गए थे तो कैसे किया, क्या किया। अगर कोर्ट ने कहा है कि नुकसान नहीं पहुंचाना है तो इसका जवाब तो देंगे, तो ये मौखिक दावा नहीं हो सकता ना।
यकीनन मौके ज़्यादा नहीं हो सकता, लेकिन जब चूँकि कोर्ट ऑब्जर्वेशन कर रहा है लगातार, कल से आज तक का एक तरह से स्टे भी हुआ, तो ये तो कोर्ट को सेटिस्फाई होना है। और सवाल ये है कि अगर किसी पॉलिटिकल आदमी के हाथ में होता तब तो आप ये भी कह सकते थे कि साहब ये राजनीतिक कारणों से हो रहा है या दूसरी वजह से हो रहा है, मगर अब तो ये अदालत की जवाबदेही है और अदालत को ये तय करना है और अदालत का वर्डिक्ट ही फाइनल वर्डिक्ट होगा।
अदालत का वर्डिक्ट फाइन।
और अदालत के फैसले के बाद ही राम मंदिर का निर्माण हुआ और सब कुछ शांतपूर्ण तरीके से हो गया।
जी
तो let's wait for the decision of yes.
कुछ देर का इंतजार कर लेते हैं, वो साफ हो जाएगा।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू, पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।